दीपिका मैम बचपन से वही लेमन खाते खाते बड़ी हुई हैं हर साल जो उनकी मम्मी उनको बनाती थी उनके बर्थडे पर, जो उनको बहुत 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 ज़्यादा पसंद है और जो कि उनकी फेवरेट है है ना? तो वो रेसिपी मम्मी से नहीं पूछेंगी, गूगल करेंगी। और सेम ऐसे ही केक हम केक करने की आदत है तो Dabba चली केक बनाने के लिए, क्योंकि उसमें जोश आ गया है, क्योंकि फ़ारा मैम ने जो तारीफ़ कर दिया ना, क्योंकि आपका फूड ब्लॉगर हैं आप तो, लेकिन फूड ब्लॉगर का तो वो है नहीं, लेकिन फिर भी आप जब तारीफ़ कर दिया तो चलो भाई जोश आ गया है और चलो केक बनाते हैं। और अपने घर में जो केक बनाने की जो पूरी की पूरी इतनी एक्सपर्ट बैठी हुई है भाभी, लेकिन फरिश्ता भाभी से नहीं पूछेंगी, जबकि अम्मी को पसंद आ रहा था, लेकिन फरिश्ता भाभी से नहीं पूछेंगी, खुद से बनाएंगी और पूरे घर को सत्यानाश कर देंगी। Hi friends, welcome back to Shabnam Gahlot reviews. Video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा। और ये हम लेकर आ गए हैं Dabba मैडम का, जो एक और ने इतने सारे पचके करे हैं ना कि आप लोग भी हंस हंस के लोटपोट हो जाओगे। इसलिए लोग, किसी ने आज मुझसे पूछा, कोई शायद नए subscriber जुड़े हैं, उन्होंने कहा कि आप सबा को Dabba क्यों कहती हैं, क्योंकि इनका दिमाग जो है ना खाली डब्बे जैसा है। ये बॉडी शेमिंग नहीं है, इनके दिमाग के ऊपर की बात है, क्योंकि ऊपर का जो माली है, माला है वो इनका खाली है, इसलिए हम इनको खाली Dabba बोलते हैं, इसलिए मैं इसको Dabba पुकारती हूँ। मैं क्या, जितने भी रिएक्शन चैनल हैं सारे ही इसको Dabba पुकारते हैं, क्योंकि ऊपर है ही नहीं कुछ भी। और उस बात का सबूत इस अपने लेटेस्ट व्लॉग में इन्होंने भर भर के दिया है। मतलब कहने का कि इससे आधी उम्र की है ना, क्योंकि ये चौंतीस साल की है, आधी उम्र की लड़की है जो इनकी कज़न है, उसको केक बेक करना आता है, उसको बहुत सारी चीज़ें आती है, जो कि कहती हुई भी नज़र आई है कि इस चीज़ की ये एक्सपर्ट है, ये मुझे बताएगी, ये कुछ नहीं करेगी लेकिन ये खड़े होकर मुझे बताएगी और मैं करूँगी। शर्म आनी चाहिए आपको, आपसे आधी उम्र की लड़की ने उसी घर में उसी माहौल में रहते हुए भी अपने आप को सीख लिया, समझा लिया, एक्सपर्ट कर लिया जिस माहौल में आप पले बड़े हो। लेकिन शर्म आनी चाहिए, क्योंकि आप जो है ना अपनी अम्मी पे गई हो, क्योंकि आपको तो काम करने की आदत ही नहीं है, आपने तो काम करने के लिए बंदे रखे हो ना, जैसे आपकी अम्मी ने रखे हुए हैं वैसे आपकी। और हाँ, नज़र आए तो थे हमें, हम आपकी खाला ये बोलती हुई कि नहीं हम नहीं कराएंगे इससे, और जब तक नहीं कराएंगे जब तक ये हमारे लिए छोटी रहेगी। भाई आपके लिए तो ये छोटी रहेगी, बड़ी होगी कब, चौंतीस साल की तो हो गई है, और कितनी बड़ी करोगे। जब इसको बनाने का शौक लग ही रहा था तो क्यों नहीं चली गई थी भाभी के फ्लैट में? अगर भाभी नीचे नहीं आ सकती रू बेबी की वजह से तो खुद तो जा सकती थी ना। जैसे सारा बारदाना लेके नीचे पहुंची है अपनी अम्मी के फ्लैट को बिगाड़ने के लिए, जैसे वो कह रही थी, उन्होंने तो पता नहीं कौन सी अपनी मधैया लैंग्वेज में वो बोला, पर मैं तो ये कहूँगी कि कबाड़ा कर दिया किचन का। तो वही वाली बात है, वो पहले से बोल रही थी। तो एक काम करती ना कि सारा का सारा सामान उठा के अपने फरिश्ता भाभू के घर चली जाती और भाभी से कहती भाभी आप मुझे गाइड करो और मुझे केक बनाना है और आप मुझे बताते रहना, तो हो सकता है कि यही केक आपका परफेक्ट केक बन जाता और कम से कम और जो फराह मैम के सामने जो ये नाटक कर रही थी तो नाक तो रह जाती है आपकी, और लेकिन आपको तो वही करना है जो हर बार करती हो, ढाक के तीन पात और वही सत्यानाश। अब झूठ है या सच है भाई, कहने की बात तो ये है कि जब वहाँ पे जाना था, जो कि व्लॉग इनका अभी तक नहीं आया है, पॉइंट टू बी नोटेड, वो व्लॉग इनका अभी तक भी नहीं आया है जब ये भा-, भाई के सेट पर गई थी। तो क्या कह रहे थे वो कि इन्होंने जो है ना मतलब भाभी का पहले आ गया और भाभी ने सारी बात बता दी है, जो कि हमेशा ही भाभी के आजकल जो है ना Dabba से आगे निकल गई है। पहले Dabba इनकी पोल खोल देती थी अपने व्लॉग्स में, अब ये खोलने लगी क्योंकि इनके पास कंटेंट नहीं बचा। तो ये क्या करते हैं कि इनके तो व्लॉग पेंडिंग में पड़े रहते हैं, तो ये अपने उसके हिसाब से जो है कंटिन्यूसली करते हुए ये अपलोड करती है। लेकिन अब मैडम के पास तो कुछ है नहीं, तो वो क्या करेंगी, वो एक दिन का और दो दिन का ही अपलोड कर देती हैं जिस दिन वो जो कुछ चल रहा होता है। तो कहने का मतलब ये है कि उसने सारी पोल भी खोल दी और ये भी बता दिया कि ये जब वो पोएम लिख रही थी तो इसने मुझसे क्रॉस चेक कराया और बार बार पूछी थी, भाभी मैंने ठीक तो लिखा है ना, भाभी मैंने सही तो लिखा है ना, भाभी मैंने सही तो किया है ना। तो मतलब ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती थी, लेकिन ऊपर जाके केक नहीं पूछा जा सकता था, या फिर उनसे ये नहीं पूछा जा सकता था कि भाभी मैं इस तरह से केक बना रही हूँ, मैं ऐसे कैसे बनाऊँ, या मुझे बता दीजिए कि किस तरह से बनाना है, या मैं सामान लेके ऊपर आ जाऊँ, क्योंकि वहाँ तो जाने के लिए इजाज़त लेनी पड़ती है ना, तो इजाज़त ही ले लेती। पर सही बात तो ये है कि अब पहले जैसा वो रिश्ता रहा कब है। मेरी प्यारी गुड़िया, मेरी डॉल, मेरी राजकुमारी और मेरी बेटी, मैं अपनी बेटी की तरह से रखती हूँ और मैं ऐसा रखती हूँ और मेरी बॉन्डिंग ऐसी है Dabba के साथ और मेरी बॉन्डिंग ऐसी है अम्मी के साथ। अब किसी के साथ भी मैडम की बॉन्डिंग दिखाई नहीं देती है और ना ही Dabba की दिखाई देती है अपनी भाभी के साथ, जो कभी पहले हुआ करती थी। हाँ वो एक अलग बात है कि अनकॉन्शियस तो आज भी हो जाती है वो उनके सामने जाके और हिल जाती है, मतलब अंदर से, जैसे जितना फ्लोंट करके बोलती है ना ये बिना उनके, लेकिन उनके सामने इसकी जो है ना घिग्गी सी बन जाती है, मतलब इसकी घबराहट शुरू हो जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि ये सब कब से हुआ है, शादी के टाइम से। अब शादी के टाइम तो सब चीज़ें ओके ओके थी, हाँ भाभी कर रही हैं, हाँ भाभी कर रही है, भाभी के साथ शॉपिंग हो रही है, ये हो रही है। और जबकि उस दौरान, जिस दौरान उनको शायद वो कंसीव कर चुकी थी और उनको जो है मतलब कुछ टाइम हो चुका था कंसीव किए हुए, और उस दौरान उन्होंने इतनी भागा दौड़ी ये सारी चीज़ें की, सिर्फ किस वजह से, क्योंकि शादी में कराना था, अपनी मर्जी से सब कुछ कराना था और वो सब काम होने देना था, इसलिए Dabba शांत बैठी रही। अब क्योंकि शादी निपट गई है, निकाह हो गया है, फ़नी की हो गई है, तो अब जितनी भी अड़चने थी वो भी ख़त्म हो गई हैं। अब जब बातें वहाँ पर खुली थी कि भाई खाना कम पड़ गया या जो भी वॉट एवर रहा या उस हिसाब की शादी नहीं हुई, ये सुनने को मिला, तो फिर भैया Dabba के जो कान थे वो खड़े हो गए। फिर दूसरी बात, छः सात साल में आप एक दूसरे को बहुत अच्छी तरीके से ये समझ जाते हो कि मेरे साथ कंधे से कंधा मिला के कौन खड़ा रहने वाला है, या ये कह लो कि अब ये बंदा ऐसा है कि मेरे लिए दुनिया जीत लेगा या मैं इसके सहारे से दुनिया जीत लूँगी, और वही हुआ भी। तो जैसे ही वो फ़नी की एंट्री हुई घर में तो इनके जो रिश्ते हैं वो बिल्कुल बिखर से गए हैं। सो Dabba जो है ज़रूरत से ज़्यादा चालाक हो गई है और उसने गिन गिन कर बदले ले लिए भाभी से। कैसे ले लिए? अभी चलो हम आपको याद दिलाते हैं। अभी कपड़े लेने के लिए गई थी ना, उन कपड़ों को लेने के लिए कहती है कि लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं कि आप अपनी शादी का पहन लो। पहली बात तो हमने ये Dabba को ही पहली बार ऐसा देखा है, लोग तो शादी के कई कई साल बाद तक भी अगर घर में शादी होती है, ख़ास शादी, जैसे कि इनकी ननद है और ये बताती हैं कि बहुत बहुत क्लोजली रिश्ता है, ख़ास रिश्ता है, तो ऐसे रिश्तों में जो है इस तरह के अपनी शादी के जो लहंगे वगैरह होते हैं वो औरतें जो हैं या लेडीज़ जो हैं या लड़कियां जो हैं वो पहन लेती हैं। तो लोगों ने इनको कमेंट किया अपनी शादी का लहंगा पहन लो, तो कहती है वो मुझे पसंद है, जो मेरा जैसे मेरी पसंद थी एग्जैक्टली भाभी ने वही बनाया। पॉइंट टू बी नोटेड, जैसी मेरी पसंद थी एग्जैक्टली भाभी ने वही बनवाया, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अब वो मुझे आएगा नहीं। एक साल में हमने पहली ऐसी लड़की देखी है जो बिना अभी कोई माँ नहीं बनी है, अभी कोई जो है डिलीवरी नहीं हुई है, अभी कोई कुछ नहीं हुआ है, और इसने अपना मोटापा इतना ज़्यादा चढ़ा लिया है कि उसको अपनी शादी की ड्रेस फिट नहीं आ रही है। इतने सालों बाद दिव्यांका त्रिपाठी अपनी शादी की ड्रेस पहनकर पहुंची थी सेट पर। वो कमेंडेबल था या नहीं था, लेकिन Dabba को एक साल में अपनी शादी की ड्रेस नहीं आ रही। चलो उसके ऊपर फिर कभी बात करेंगे। बात करते हैं इसकी कि वो जो ड्रेस थी वो इनकी पसंद की थी। अब पसंद की ड्रेस थी और क्यों चुप लगा गई? क्योंकि इनके रिश्ते वहीं से बिगड़ने शुरू हुए थे। और भाभी को कितनी ट्रोलिंग सुनने को मिली थी, कितनी ज़्यादा जो है बैश किया जा रहा था, क्योंकि उस टाइम पर वो प्रेगनेंसी में भी थी और इतनी इस तरह के फेज़ में चल रही थी, लेकिन इस बंदी के मुंह से आकर एक बात भी कुछ नहीं निकला। फ़नी के लिए लोगों ने बैड बैड कमेंट किए थे, हमें याद है शादी से पहले, और ये भोपाल गई थी और वहाँ पे बैठ के आठ सवा आठ मिनट का इसने पूरा लेक्चर झाड़ा है और बड़े गुस्से में तर्रारे में आके कहा कोई ऐसा नहीं कहता और मेरा फ़नी ऐसा नहीं है, वो मेरे पैसों के पीछे नहीं है। भाई ये तो तूने खुद ही साबित कर दिया उसको अपने साथ रख के, जबकि वो एक रुपया नहीं कमाता और तेरे पैसे के पीछे ही है ना, खुद की बातों में खुद ही फंस गई। और जब यह सब हो रहा था ना उसके बाद तो तुझे वो video हटा देनी चाहिए थी, लेकिन तुमने तो बेशर्मों की तरह से उसे छोड़ दिया। तुम्हारी तो आदत है अपने कांड करना और उस कांड को ऐसे ही छोड़ देना। तो कहते हैं ना, अगर तुम कुछ भी ऐसा करते हो और उसको अगर उसकी छाप छोड़ जाते हो तो वो पड़ी रह जाती है छाप। और जब भी, भी कभी मौका मिलता है ना लोगों को, तो लोग उस बात को याद रखते हैं, भूलते नहीं है। जैसे कि तुमने हिजाब स्टोरी की इतनी बड़ी वो सारी चीज़ें डाली और हिजाब का क्या मजाक बना कर रख दिया था। इवन अपनी शादी में भी और आज भी बस एक पटका सा जो है ना, छोटा सा दुपट्टा सा लेती हैं, सर पर ढक लेती हैं, सिर्फ कान के पीछे करके, और आगे डाल देना हिजाब नहीं होता है, सीने को कवर करना हिजाब होता है, आगे पीछे से बालों को कवर करना हिजाब होता है, सर ढकना। और तुमने सिर्फ बाल ढके किस लिए? तुमने जो हिजाब कैरी की है ना सिर्फ इसलिए क्योंकि तुम्हारे झाड़ू जैसे बाल थे, इसको छुपाने के लिए। सही बात है भाई, सही बात है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ठंड की वजह से हमने बाल नहीं धोए होते हैं, तो चलो भाई हिजाब कैरी कर लो, किसी को क्या ही दिखेगा। तो वो एग्जैक्टली तुमने वही किया है, क्योंकि तुम जो है ना अब योगा टीचर घर में आए या फिर अपने भाई के दोस्त आए तो सब बिना किसी के भी आप बिना दुपट्टे के सबके सामने घूमते हो, अपना ड्राइवर हो या कोई भी हो, लेकिन ये सबको पता है, अंदरूनी खबर है कि ये सबको पता है कि, लेकिन जब कैमरा ऑन होता है, चाहे फिर वो अपना हो या भाभी का हो या भाई का हो, तो फटाफट दुपट्टा सर पे आ जाता है कानों के पीछे।
ये है आपका असली हिजाब। फिर चाहे उसके भाई के जो दोस्त होते हैं वो उसमें आए तो भी आपका कवर हो जाता है, फिर चाहे वो फ़नी के दोस्त आए घर पे तो भी उसमें कवर हो जाता है, ये सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं ये। लेकिन आपका जो हिजाब है ना ये इस तरह का है, तो उसकी जो आपने हिजाब स्टोरी डाली है ना, मेहरबानी करके ना उसको हटा दो, क्योंकि आपको शर्म आनी चाहिए कि आपने चैनल पे भी वो डाला हुआ है और फॉलो करके क्या दिखाते हो, तो वो दोनों चीज़ें तो एक साथ नहीं हो सकती। सेम आपने वही किया, फ़नी के बारे में बोला और फ़नी क्या कर रहा है ये किसी से एक साल से छुपा नहीं है, तो फ़नी के लिए video बनाई, ठीक है ना। अब फ़नी तो जब तक तुम्हारे फैमिली में शामिल भी नहीं हुआ था और तब तुम उसके लिए आ गई दुनिया से लड़ने के लिए, दुनिया को बताने के लिए फ़नी ऐसा है, फ़नी मेरा रिचार्ज कराता था, तुम उसके बारे में क्या जानते हो, मैं उसको छः साल से जानती हूँ, ऐसा है वैसा है। जब तुम्हें दिख गया था ऐसा है वैसा, तो तुम छः साल से उसको जानती हो और तुम्हारे घर में बारह साल से आई हुई तुम्हारी भाभी तुम उसको नहीं जानती हो। वो पाँच साल पहले तो अभी तुम्हारी ऑफिशियल भाभी बनी, लेकिन उससे पहले भी तुम्हारी भाभी थी ना। 2014 में तुम्हें आईफोन गिफ्ट कर रही हैं, 2016 में तुम्हें जो है वहाँ पे फ़्लाइट का सफ़र करा रही है। तो ये सब क्या है? ये बिना वो अपनी ऑफिशियल भाभी बने हुए भी तुम पर इतना खर्चा कर रही थी, तुम्हारा पूरा मेक ओवर कर दिया, तुम्हारा सब कुछ इतना किया और तुम्हारी मनपसंद की शादी को अग्री करके तुम्हारे भाई को रजामंद करके तुम्हें वो लड़के से शादी करा दी जिससे तुम करना चाहते थे। हालांकि उनको पसंद नहीं था क्योंकि वो नाकारा लड़का था। इतना सब कुछ तुम्हारी भाभी ने किया, लेकिन तुमने क्या किया उसके लिए? उसको इस इस फेस में, जिस फेस में तुम्हारी सपोर्ट की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, क्योंकि तुम्हारी फ़ैन फॉलोइंग बहुत अच्छी खासी थी, तुम चाहती तो लोगों का मुंह बंद कर सकती थी सामने आके, तुम बोल सकती थी इस चीज़ के लिए कि नहीं भाभी को इस तरह से ट्रोल मत करो, उनका किसी तरह का फेस चल रहा है और ना ही उनकी गलती नहीं है, क्योंकि मेरी गलती है, मेरी चॉइस है, मैंने बनवाए हैं। अगर मेरी चॉइस है और मेरी चॉइस से भाभी ने बनवाए हैं तो आप लोग कौन होते हो कहने वाले। तो जैसे आप फ़नी के लिए आई थी ना लड़ने झगड़ने के लिए, और जो है एक पर्टिकुलरली एक video बनाई थी और इतना झटपट बनाई थी कि उस पर आज तक भी थंबनेल नहीं लगा है, सो इसी तरह की अपनी भाभी के लिए भी बना दी गई होती। तो ये झूठ जो है ना आपका मैडम अब सामने आ गया, तुम सारे लोग झूठे हो। अपनी जान बचाने के लिए एक दूसरे के ऊपर ब्लेम करना हो तो भी उस ब्लेम गेम से बाज नहीं आती हो तुम। उसके इतने एहसान हैं, तुम्हें क्या से क्या बना दिया। आज जगह जिस जगह तुम स्टैंड करती हो ना वो तुम्हारी भाभी की बदौलत है, तुम्हारे भाई की बदौलत नहीं है। इवन तुम्हारे भाई को स्टैंड करने में भी तुम्हारी भाभी का बहुत बड़ा हाथ है। भाई ठीक है, तुम्हारे लिए वो फरिश्ता भाभी हुआ करती थी और जो कि तुम्हारे साथ किया भी है, मैं ये नहीं कह रही जो वो करती है क्रिंज बना, जो वो करती है फेकनेस, जो वो करती है बेवजह कभी हंसना लाफ करना, अपने मैन चाइल्ड को अंधा प्यार करना, उसके लिए अंधा हो जाना, दुनिया में कुछ ना देखना, वो एक अलग चीज़ है कि वो सामाजिक तौर से बिल्कुल अलग चीज़ें करती है। पर तुम्हारे साथ तो उन्होंने कभी कुछ गलत नहीं किया, हमेशा अच्छा ही किया। और आज जिस बदौलत तुम यहाँ पे बैठी हो ना, अपने चैनल पे ज़रा नज़र मारो, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पॉइंट जो है ना वो किसके लिए है, भाभी भैया के नाम के ही video में है, जिनकी वजह से करोड़ों में व्यू है और आपका जो चैनल है ना स्टैंड करता है। अगर इतना ही ज़्यादा वो बनती हो ना तो अपना नाम तो तुमने बना लिया ना, हटा दो ना वो video वहाँ से, जिसको देख के लोगों को ये लगता है कि तुम एक फूड व्लॉगर हो। छी, तुम फूड व्लॉगर हो, तुम्हें तो फूड व्लॉगर का फूड भी नहीं पता। इतने पॉइंट हैं जिन टॉपिक पर हम बात करना चाहते हैं, लेकिन video बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो जो नेक्स्ट video हम बनाएंगे उसको बिल्कुल भी सुनना मिस मत कीजिएगा। मिलती हूँ वो नई video के साथ जिसमें बहुत सारे पॉइंट हम डिस्कस करेंगे।
मिलती हुई एक और video के साथ, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।